आई हो उमीद है आप बहतर होंगे सांदार होंगे मस्त होंगे मैं हूँ आपका विशेक और आप देखना सुरूर कर चुके हैं MD Classes का Official YouTube Channel और आईए लेकर चलते हैं एक सांदार सी रेल गाड़ी Super Fast Division Science का Practices No.37 तो कैसे आप लोग उमीद है कि बहतर होंगे मस्त होंगे सांदार होंगे जब आग लगिस सीने में तभी मज़ा है जीने में और आईए लेकर चलते हैं संदार से सेशन के तरफ जवरजस से सेशन के तरफ पिछली बार मैंने दो सवाल दिये थे और आईगे पहले देखते हैं कि उस दो सवाल का आंसर सबसे पहले किस ने दिया है तो एक ब्रीफ देखेंगे उस दो सवाल का आंसर सबसे पहले किस ने दिया है तो यहाँ पर देखेगा MD classes के humar के तोर पे दो सवाल आया था फ्लूयम का कारे, खाद्यों का प्रवा, तने को सहारा, खनीजों का संचरड, जल का प्रवा, तो दूसरे का A option है और दूसरा है सधारण अस्थाई उत्तकों के कितने प्रकार होते हैं तो सधारण अस्थाई उत्तकों के तीन प्रकार होते हैं पेरेंकाइमा पेरेंकाइमा, कॉलेंकाइमा, एसकलिरेंकाइमा आपसा नमबर C और आपसा नमबर A दो आंसर सही है, एकदम बढ़िया है भईया साहजादी है, दीपचंजी है पिंकी है, केके राय, आत्मराज, मलिंगा, खुश्बू, ज्योती, सभी को बहुत सारा श्वागत है, आईए लेकर चलते हैं, किल लोगों ने आंसर दिया, आप लोगों ने आंसर दिया है, किसने किसने आंसर दिया है आईए देखते हैं, तो सबसे पहले ये लड़का लगातार 10 दिन से मैं देख रहा हूँ, कि इसकी जबाब सबसे आगे होते हैं, भईया तुम सबसे आगे ही रहो, इसकलेरेन काईमा, पैरेन काईमा, क्लोलेन काईमा, असोग जी का पहला जबाब था, प्रतीक ठाकुर जी ये अभी हम इनको नाम कमेंट सेक्शन में देख रहा है, वैसे ये भी इनकों ने जो जबाब देने का तरीका है बहुत अच्छा लगा, प्रियंका राज जी ने भी जो जबाब दीया है, बहुत बढ़ीया जबाब दिया है इन्हों ने भी दोनों के इन सभी लोगों के प्यार आये हैं मेरे क्लास पर पिछली क्लास पर चंद्रवनशी जी का आया है आयूसी ओजहा का आया है यह नाम में कुछ गड़वड़ी हो तो बता दिए आयूसी है कि आप आयूस है मनिस बाबु है और ब्रजेश कुमार जी है और यहां पर अमरकांद क मलिंगा बॉलर लिखने कोई मतलब नहीं था मलिंगा लिखते तो ऐसी पता चाहिता ठीक है पिंकी भारती है और ये कुंदन राज जी है इनका भी जवाब हमेशा मिलता रहता है यहां पर इनके अगला भी जवाब आया है और इनका एदम भिया खुश रहो तुम सेलेक्शन जल्दिलों पटना मेद्व मार तुमसे मिलेंगे लाई सब्ड़ब को मार जी सब्सक्राइब का जवाब और बना उन सब्सक्राइब एड अब है सब्सक्राइब को बहुत किया आपके लिए भी कि भाया आप प्रगती के पद पर जाए और जल्दी से एक वर्दी पाएं तो पहला सवाल पूछा हुआ है एक टेसला का मान क्या होता है एक टेसला अब एक टेसला किसका मात्रक है या एक टेसला का मान किसके बराबर है इसको समझते हैं इसका पूरा आ आप जानिएगा, magnetic field होता है, क्या होगा, अगर हम magnetic field की बात करें, तो magnetic field को हम B से दरसाते हैं, चुम्बकी छतर को हम किस से दरसाते हैं, तो चुम्बकी छतर को हम B से दरसाते हैं, और चुम्बकी छतर का जो मातरक होता है, वो टेसला होता है, चुम्बकी छतर का मातरक जो होता है, वो वेबर पर मीटर स्क्वाइर भी होता है, और चुम्बकी का मान किसके बराबर होता है तो यहां देखिएगा आप जानते हैं कि एक टेसला बराबर दस की घाट चार गास होता है और यह गास होता है यहां पर दस की घाट चार आपसर नमबर एक ठीक है यहां पर एक और बात अगर हम कहें इसी को हम चुम्बकी फ्लक्स घनत्थो भी कहते हैं इसी को हम कहते हैं चुम्बकी फ्लक्स घनत्थो तो चुम्बकी फ्लक्स घनत्थो भी इसी का नाम है तो आगे के क्लास आगे के कोश्चन के तरफ चलते हैं कही के बार चुम्बकी फ्लक्स आता है और चुम्बकी फ्लक्स घनत्थो सब्सक्राइब करें और इनर्जी लगाए कि एक दम जब्रिजस्त क्लास हो रही है जिसमें आप सहभागी हमारे साथ आत्मराजी क्या हल चले जबाब आपका मिला नहीं था गुड़ी बढ़िया है तहजादी बहुत बढ़िया देख नाम एकदम लगता है कि सम आधा हमारे क्लास में राजा महराजा आधा रावडे राक्षस आते हैं कभी लंकेज कभी कोई आईए भाई यहां पर देखते हैं कौन प्रतिबल की बीमा को ठीक से ब्यक्त करता है प्र प्रतिबल को हम एस्ट्रेस कहते हैं अंग्रेजी वाले एस्ट्रेस की बीमा पूछा गया है और याद करिएगा एक बात ध्यान से कि मैंने बहुत पहले एक बात आपको बताई थी कि किसकी बीमा समान होती है तो मैंने आपसे कहा था कि जो दाब की बीमा होती है वही बीमा प्रतिबल की होती है और वही बीमा यंग प्रत्यास्था गुडांग की होती है इन तीनों की बीमा समान होती है तो हमने आप से कहा था कि दाब की बीमा प्रतिबल की बीमा और यंग प्रत्यास्था गुडांग की बीमा तीनों की बीमा समान है तीनों की बीमा के बारे में चर को सखाए यह तीनों इसी के आंसर है और यहां पर यहां दिजीगा यह थीनों इसी के सही जबाव हैं यहां किया कहते हैं इस्ट्रेस अपाने ृवी और बटा भी करिती तो उपर हो जाता है एफ अपान नीचे हो जाता है एल अपान कैपिटल एल चलते हैं यहां पर कहा है आपसे निमलिखित में से कौन प्रतिबल की बीमा को ठीक से ब्यक्त करता है तो यहां पर आप कहेंगे कि सरजी बल की बीमा होती है ML T-2 और एरिया की होती है एरिया की होती है L-square तो बिलकुल यहां से आप सेट कर सकते हैं कि ML-1 T-2 यह भीमा हो भी चलिए आगे चलते हैं अगला सवाल है यदि किसी वस्तु पर 10 न्यूटन का बल लगाया जाता है जिसे लगने के कारण उस वस्तु के स्थान में पांच मीटर का परिवर्तन हो जाता है उस वस्तु द्वारा कितना कारे किया गया जब आप सबसे पहले गुड़ी मनी मेहरा कौन देगा मलिंगा गुड़िया या दो जल्दी जबाब दीए पूरी इनर्जी के साथ जबाब दीए और सही जबाब दीजिए आप से कहा गया है कारे तो बताये ना कारे कैसा utable आपके लिए दस नीूटन और भिस्तातन आपको दिया है, तो कानल साइस विल्कुल सही है, फिश्ठी ने विल्कूल सही है, पूछा है मौत के कुवे में मोटर साइकल घुमाने के दवरान बाहर की ओर कौन सा बल लगता है। नए वर्ष पे भी चारो तरफ मेले लगे थे। और मेले में मौत का कुवा आप देखे होंगे कुवे की जैसी सनलचना होती है। और उसमें बाइक या कार घुमाते हैं करते हैं तो यह mg का एक कंपोनेंट इधर आ जाता है और यही आपका अभिकेंद्र बल के तौर पे चला जाता है। तो अभिकेंद्र बल की प्रतिक्रिया बल जो होती है अभिकेंद्र बल ना लिजेगा इसी का एक प्रतिक्रिया बल इसको इसी का अभिकेंद्र बल का ही ए स्वाल है ताब बढ़ाने पर किसकी स्यानता बढ़ती है तो आईए अगर हम पूछें कि ताब बढ़ाने पर किसकी स्यानता बढ़ती है तो यहां पर ध्यान देना है द्राव किसकी स्यानता आप बढ़ाएंगे ताब बढ़ाने पर किसकी स्यानता बढ़ती है तेजी से इसक गटेगी फोस की भी घटेगी गैस की बढ़ेगी क्योंकि गैस के अडुल लगातार टकराएंगे स्यानता का मतलब घर्षड जब गैस में हम तापमान बढ़ाएंगे तो स्यानता इसकी बढ़ेगी ठीक है इसको ध्यान देने वाली बात है पुछा है उच्छ वोल्टेज से निम्न वोल्टेज की ओर रुपांत्रित करने वाला कौन सा उपकरण है चार आप्शन है सही चुनना है राधे राधे भिया कृति एकदम खुच्रव भिया मस्त रहे सभी लोग लेकिन सेलेक्शन ले लिजेगा आग बुझने ना दिजेगा हमारी क्लास देखने वाले लो समस्यां जेली हैं घर में तो मैं जानता हूँ कि ऐसे स्ट्वेंट से एक ही बात कहना है कि मौका आया है थोड़ा एक्जाम इंतजार में है प्रेक्टिस जबरजस्त कर लिजे कम्प्लीट थेरी को दुबारा याद कर लिजे लगा अतार कोस्चन करिए उच वोल्टेज से निमन वोल्टेज की और पांतरित करने वाला उपकरण ट्रांसफार्मर है बिलकुए और ट्रांसफार्मर किसके सिध्धांद पे काम करता है तो यह विद्यूत चुम्बकी प्रेरण के सिध्धांद के सिध्धांद के किसके सिध्धांद पर काम करता है बिद्यूत चुम्बकी प्रेरड के सिद्धान पर अगला है यह आपके लिए दिया हुआ एक सर्किट है और इस सर्किट में कहा है कि तीन एम्पियर की धारा दो ओम के प्रतिरोध से जा रही है यह बड़ा प्यारा सवाल बना है यानि यहां से कहा है दो एम्पियर की धारा जा रही है नहीं तीन एम्पियर की धारा जा रही है कहेंगे बहुत बढ़िया हैं तीन एंपियर की धारा जा रही है तो पांच ओम के प्रतिरोध से कितना सक्ती प्राप्त होगी कितना सक्ती ब्याय होगी ये निकालना है कैसे निकालेंगे बड़ा इस सवाल में मेन मुख्य रूप से जो है जानते कौन इसमें प्रभावकारी है धारा धारा आप निकालिए बिभव को लेकर जाएए पहले यहाँ पर अगर हम ये आर का मान है और ये आई का मान है तो आई और आर से बिभव निकल जाएगा क्या आई आर बिभव ओम का नियम तिन दुना छे यहाँ पर 6 वोल्ट यहाँ पर इस वाले बिभव में 6 वोल्ट है तो यहाँ पर भी क्या होगा 6 वोल्ट और यहाँ पर भी क्या होगा 6 वोल्ट क्योंकि समनांतर में बिभव समान होता है याद करिए हमने लिखवाया कि समनांतर में बिभव समान स्रेडी क्रम में धारा समाग अब यहां पर पांच और एक 6 हो गया 6 को 6 से डिवाइड किये धारा आ गई ए आप कहेंगे सर जी I बराबर V अपान R तो 6 वुल्ट को जब 6 से डिवाइड किये तो 1 एमपियर आ गया कहेंगे बहुत बढ़िया एक एमपियर आ गया सर जी क्या करें कुछ ना करिए मेरे भाई एक एमपियर की धारा आई है यहां से सक्ती निकालना चाहते हैं तो निकाल ये न कैसे निकालेंगे P बराबर I स्क्वेर R एक सवाल ऐसा आ जाता है उलज के आप रह जाते हैं 1 इंटू 1 इंटू 5 यानि 5 वाट होगा जब तक इसमें धारा नहीं निकलेगा तब तक इसमें मामला साल्ब नहीं होगा तीन एंपियर की धारा इसमें थी इसमें नहीं थी धारा बटेगा नहीं क्योंकि प्रतिरोध बटा हुआ था अपने लेबल के सबसे कठिन सवाल को आपने सबसे आसान तरीके से होते हुए देखा फिर से एक बार समझा देता हूँ मैंने कहा कि यहाँ पर आपको धारा दिया था आपने प्रतिरोध के साथ गुड़ा करके विभव निकाला विभव समनांतर में समान होते यहां धारा निकाली प्रतिरोध के साथ p बराबर i2 android निकाल लिया सीधह आपके पास पावर निकल गया आंसर आ गया बहुत बढ़ि हाँ भया भूमी कुमारी आईए यहाँ पर थोड़ा question करिए LED का पुर्ड रूप क्या है LED का पुर्ड रूप LED में होता है light emitting diode और ये विद्ध्य तुर्जा प्रकास उर्जा में खर्च होती है आब सब ये होगा light emitting diode light emitting diode एक ध्वनी तरंग में 3.5 kHz की आवरिती है इसका तरंग धैर 0.1 meter है इसे 700 meter की दूरी तै करने में कितना समय लगेगा तो अगर हम वेग निकाल ले न तो वेग निकालने तो समय भी निकल जाएगा देखे question को कैसे निकालेंगे V बराबर F into lambda F कामान कितना दिया है 3.5 kHz किलो का मतलब 10 की पावर 3 lambda कामान 0.1 तो यहाँ पर देखे गुडा करेंगे 0.35 into 10 की पावर 3 350 meter per second आजाएगा आंसर वेग के बारे में और आप से कह रहा है किस समय निकाले तो दूरी बटा चाह distance upon speed distance upon speed या velocity ले लिजे तो distance कितना है 700 meter और speed कितना है speed है 300 तो divide करेंगे 2 second आजाएगा यहाँ पर आंसर आगया 2 second बोली clear सीधा आंसर आगया एक वस्तु में उस्त्मा का आदान प्रदान नहीं होता यदि इसकी आंत्रिक उर्जा बढ़ती है तो क्या होगा देखिएगा उस्मा का आदान प्रदान नहीं होगा तो आईसो थर्मल हो गया आईसो थर्मल और आईसो थर्मल प्रासेस में तापमान क्या होती है उस्मा का आदान प्रदान नहीं होता तो यह क्या हो जाएगा एडियाबेटिक प्रासेस होगी इस Process को हम ADIABATIC बोलते हैं नुधोस में Process को रुधोस में USMA का आदान परदान नहीं होता है तो इसका ताप्मान यादी इसकी आंत्री कुर्जा बढ़ रही है То क्या होगा? आगे की चीज़े बताइयेगा यदि इसकी आंत्री कुर्जा बढ़ रही है तो क्या होगा उस्मा का आदान परदान नहीं हो रहा है आंत्री कुर्जा कब बढ़ेगी तो देखेगा अगर किसी वस्तु में उस्मा का आदान परदान नहीं हो रहा है लेकिन यांत्री कुर्जा आपने इस पर काम किया और काम किया तो इसकी यांत्री कुर्जा बढ़ गई आंत्री कुर्जा तभी बढ़ेगी जब गती जुर्जा बढ़ेगी और गती जुर्जा आंत्री कुर्जा का मतलब गती जुर्जा और ये ताप के बढ़ने के कारण हो यह कब होगा जब ताप बढ़ेगा ताप बढ़ेगा तभी आंत्र कुर्जा बढ़ेगी क्योंकि गती जुर्जा बढ़ेगी अच्छा यह सवाल जो है आधुनिक जमाने का सवाल है अगर आप कर पाएं तो भी ठीक है नहीं कर पाएं तो भी ठीक है इस सवाल को हमने ऐसे ए जानते हैं और द्योगिक इकाईयों में बिद्युत की खपत कम करना यह जाहिर सी बात है तार्थक लगू आप देखते हैं कि कहां पर आवसकता है उसी साफसे स्मार्ट मीटर बनाए गये हैं आटो कट डिवाइस बनाए गये हैं तार्थक लगू कहानियों और गीतों की रच अल्टीफिस्य इंटेलिजेंस सारा काम कर सकता है वह बड़ा यजबहा दिवाइस आधरार की जमाने का यह दिवाइस्ति आद्रिक जमाने का यह calcium oxy-cloride यह हो गया bleaching powder और यह bleaching powder में क्या होगा fluoride bleaching powder में क्या होगा fluoride है ना चलिए अगला है sulfuric acid के साथ मिस्रित होने पर litmus billion का रंग कैसा बनेगा sulfuric billion क्या है acid है और अमल क्या करता है blue litmus को किस में convert कर देता है red में तो sulfuric acid के साथ मिस्रित होने पर blue litmus आपका किस litmus में convert हो जाएगा red में convert हो लाल में convert हो जाएगा पूछाए समुद्री जल को सुद्ध जल में किस प्रक्रिया के द्वारा बदला जा सकता है समुद्री जल को सुद्ध जल में तो कौन सी प्रक्रिया अपनाएंगे तो क्या इसमें से कोई ऐसा है जो reverse asmosis के तरफ जाए या आप कुछ और जबाब दे रहे हैं ठेक है समुद्री जल को याद रखेगा इवापुरेशन से समुद्री जल से नमक बनाते हैं इवापुरेशन से हम किसका निर्माड करते हैं लवड का नमक का लेकिन अगर हम बात करें जल में किस प्रक्रिया द्वारा बदला जा सकता है रिवर्स आसमुसिस ये रिवर्स आसमुसिस की प्रक्रिया द्वारा बदला जा सकता है ग्रेफिन क्या होता है ग्रेफिन आप जानते हैं कार्बन के तीन प्राकृतिक अप्रूफ होते हैं कार्बन के 3 प्राकृतिक अप्रूफ है. कौन से हीरा, ग्रफाइट, हीरा हो गया, ग्रिफाइट हो गया और फ्लूराइट हो गया जिसको हम c60 कहते हैं, लेकिन Krittrium Approve Carbon का क्या है? ग्रेफीन और ग्रेफीन जो है ये NANO Carbon से बनाय जाता है Carbon का नैनो प्रतिरूप से बनाय जाता है गुलकोज को एथिल ऐल्कोहल में किस एंजाईम ज्वारा बदल दिया जाता है? कौन सा एंजाइम है जो गुलकोज को एथिल एलकोहल में बदल देता है जवाब दीजिए दिपिका अभी तक के सवाल कैसे लगे यह साच्छी ने बहुत अच्छी लाइन लिखिया है कि सर जी गलत हो रहा है तो क्या होगा गलत होने से एक अच्छी चीज यह है कि कुछ सीखने को मिलेगा बिलकुल सीखने को मिलेगा अब यहां पर सवाल पूछा गया है जाइमेज के बारे में तो जाइमेज क्या करता है गुलकोज है और इस गुलकोज को C6H12O6 जाइमेज क्या करेगा यहां से कार्बन डाइकसाइड का जन्मारत और साथ में इथिनाल C2H5OH और देखेगा चार और दस दो बार और यहां पर आकसीजन देखेगा दो यहां पर और यहां पर अब आपका यह बन गया यह पूरी रियक्शन बैलेंस होगे यह जाइए ठीक ना यह बन गया ठीक चाहिए पूछा है यह सवाल आप कर पाएंगे क्या अधिकांस बिटामिन मानो सरीर में संसलेशित नहीं किये जाते हैं कारण मानो अंग केवल अनिवार सुच्म पोसकों क काही संसलेशर करते हैं बात सही है कि हमारे सरीर में अधिकांस बिटामिन का संसलेशर नहीं हो पाता है मानो सरीर बस केवल तीन बिटामिनों का संसलेशर करता है उस बिटामिन के जो नाम है बिटामिन D, बिटामिन K, बिटामिन B12 इनका संसलेशर हमारे सरीर में होता है और बागी बिटामिन हमको खाना पड़ता है तो मानों अंग केवल अनिवारे सुचुम पोसुकों का ही संसलेशन करता है ए तथा आर दोनों सही हैं क्या बिलकुल आप भी इसी के तरफ गए हैं सत्रहवे का ए आप देखें यहां पर एक लाइन देखेंगा मानों अंग केवल अनिवारे सुचुम पोसुकों का ही संसलेशन करते हैं ऐसा निए बिटामिनों का भी करते हैं यहां पर कुछ बिटामिन के नाम हमने लिखे न बिटामिनों के करते हैं इनका बिटामिन का संसलेशन मानों के अंदर होता है तो यह वाला लाइन गलत हो गया पहला लाइन सही है कि अधिकांस विटामिनों का संसलेशन मानों चरिद नहीं करता है ठीक है लेकिन दूसरा कह रहा है कि मानों अंग केवल सुछ पोसक का संसलेशन करता है तो केवल लगा देना मतलब आपके लिए यहां पर आपको ब पहले बनता है उनको प्रोटो जाइलम और जो जाइलम बाद में बनता उसको मेटा जाइलम कहते हैं तो पहले जुब जाइलम बनता उसको क्या बोलते हैं प्रोटो जाइलम के द्वारा प्रोकेंबियम की रिंग बनती है जाइलम के द्वारा कैसी रिंग बनती है प्रो कैम्बियम रिंग बनती है अच्छा इसी के छल्ले से इसी के छल्ले से हम एज उम्र का निर्धारण करते हैं उम्र का करतें हैं हुरे फाउदे सुरि के प्रकास से उर्जयका उपियो कार्बं डायक्साइथ और पानी से किसको संसलेशित करने के लिए करते हैं प्रकास संसलेशन एएक Rainbow स्रावण का मतलब होता है सिक्रीशन का मतलब सिक्रीशन नहीं करेगा स्रावण का मतलब उसको पैदा करना है न हाँ तो यहां पर गुलकोज सभी कहरें सर जी गुलकोज और फोटो सिंतेसिस के अभिक्रिया जरूर याद रखेगा सिक्स सीओ टू, ट्वेल वेजटू और इसके साथ आपके पास बन जाएगा गुलकोज और साथ में आक्सीजन बनेगा ठेक है ये पूरी प्रकास संसलेशण के विक्रिया है पढ़्ण हरित है पूछा है इन में से कौन सा कथन लिंग संबंधित निर्धारण के बारे में गलत है तो यहां देखते हैं एक पुरुस में एक एक गुड़ सुतर और एक वाई गुड़ सुतर होता है बच्चे का लिंग निशेचन के समय निर्धारित किया जाता है जब नर और मादा युगमक मिलकर एक युगनज बनाते हैं इसमें एक पुरुस में एक X और एक Y गुड़ सुत्र होता है क्या होगा इसका सही जवाब आप्शन आप देख सकते हैं द्विगुडित जीवों में पूछा है इस कौन सा गलत है तो ये वाला तो सही लग रहा है बच्चे के लिंग निशेचन के समय ने धारित किया जाता है जब नर और मादा युगमक बनते हैं एक इस्त्री में 2 1 समान x और 1y होदे हैं ये तो तो सही है लेकिन ये वाला गलत है है तो इसमें गलत पूछा है तो C आपने गलत बताया होगा मैं कि सही है यह लास्ट लाना भी सही है के तिक है कोई डाउट तो नहीं कि हुआ है किसी का गुरूजी सालिशन देखने के बाद ओके ठीक है यूनिक गर्ल कर रहे हैं कि सर जी आज मेरा बढ़ड़े है तो यह आपको जुनमदीन की बधाई आप मस्त रहें जवरजस्त रहें खोब पढ़ाई लिखाई करें सालिय गुरु जी के बात माने हैं हमने बात मानने का मतलव हम कहए रहें х remember करें अगे चले पूछा है 하ँ निम्रिखित में से कौह सापért प्रहमस्तिस्क के बारे में सही निम्रिखित में से कौन साप प्रमस्तिस्क के बारे में सही नहीं है इसमें दो भाग होते हैं जिसे प्रमस्तिस्क गुलार्द कहा जाता है यह जो प्रमस्तिस्क है ना तो प्रमस्तिस्क दो परकार का है एक होता है आपका राइट हेमिस्पेर और एक होता है लेफ्ट हेमिस् इसमें पूछाएं कौन सा सही नहीं है इसमें फुल मिला कि अगर देखा जाए यह चाछट अधिक्तम समसे बड़ा भाग है कुछ जगों पर चाछट दिया है कुछ जगों पर असी दिया है सही है यहां पर यह वाला गलत है आप कहेंगे कैसे सर जी यह काम इसका नहीं है यह काम सेरी बेलम का है अनुमस्तिस का है यह अनुमस्तिस का काम है अगर हम प्रवमस्तिस के बारे में बोले तो जो हमारा प्रवमस्तिस का है इसका काम क्या है इसका काम है सोचने का इसका काम है बुद्धिमानी का इसका काम है स सूचना भंदारण करना ये सब काम इसके है किसका प्रमस्तिसक, सारे काम इसके है information, memory का, smriti का ये सारे इसी के काम इलेक्टरान वोल्ट किसकी एक ही काई है इसमें तो बहुत सारे लोग फशने वाले है कौन इसका जबाब देगा जो देखते हैं गलत जवाब हो रहा है किस सही पूछा सवाल बड़ा बढ़ियां सवाल है जवाब दीजेगा वर्दी के जिद्ध बड़ी बद्वासी हो रही है बताओ क्या होगा आंसर सुभा B बिभवांतर ने इलेक्ट्रान वुल्ट जो है वुल्ट देखके लोग बिभवा लगा देते हैं ये उर्जा का किसका है डबलू बराबर Q इन्टू वी और Q का मतलब इलेक्ट्रान और V मतलब वुल्ट ये उर्जा का मात्रग दिहान दिजेगा एक इलेक्ट्रान वुल्ट बराबर कोई डाउट तुने यहाँ पे एक सवाल पूछा हुआ है निमलिखित कौन सा उपकरण मस्तिस्क की बिद्यूतिय गतिविधी को मापने वाला यंत्र है मनुष्य की बिद्यूतिय गतिविधी को मापने वाला यंत्र इसमें से कौन सा है अब देखिएगा मस्तिस्क के लिए अगर हिर्दे के लिए कहा होता हर्ट के लिए कहा होता मेरे पुलिस वाले सेरो तो ECG बोलते हैं इलेक्ट्रो कार्डियोग्राम और अगर ब्रेन के लिए कहा है इलेक्ट्रो इंसिफैलोग्राम पूछाए कौन सा बिद्युत आवेश का सुचालक है इसमें से बिद्युत आवेश का सुचालक कौन है अगर आप से पूछ लिया जाए आत्मराज ठीक है चवहान जी या पू चान्दी, कापर, एलुमिनियम और अहरन, यहाँ पे सही जवाब आपका काज होगा, सही जवाब आपका क्या होगा, काज होगा, किलियर है, पूछा एक किलोग्राम जल का तापमान, 30 डिग्री सेंटीग्रेट से बढ़ा कर, 80 डिग्री सेंटीग्रेट करने के लिए, आवस् इस इस उसमा होती है, S बराबर, एक कैलोरी पर ग्राम पर डिग्री सेंटीग्रेट, तो यहाँ पे वन ले लिए, और तापमान, अधिकतम में से नियुनतम को घटा दीजे, अधिकतम में से नियुनतम को घटा दीजे, एक हजार में, 50 से गुड़ा कर दीजे, तो यहाँ पर यह हजार को किलो लिख ले, 50 कैलोरी के जगापे, 50 किलो कैलोरी, 50 किलो कैलोरी, पूछाए, धागे के एक सीर पर बद्धे पत्थर के टुकडे को, धागे के दूसरे सीरे पर हाथ में पकड़कर बृताकार घुमाया जाता है, अगर धागे के लंबाई वा टुकडे का वेग, दोनों को दोगुना कर दे, तो धागे पर तनाव क्या हो जाएगा, यह सवाल जो है, बड़ा अच्छा सवाल है, और यह आप इतनी असानी से इसको नहीं कर पाएंगे, थोड़ा सोचिएगा कि कौन-कौन इस सवाल का जव हो रहा होगा, तो पहले कितना था, mv square by r, और फिर कह रहा है, कि अगर हम क्या किये, धागे की लंबाई वा टुकडे का वेग, तो अगर टुकडे का वेग बढ़ा दिये, और लंबाई भी बढ़ा दिये, तो mv square upon r, और 224, 4 by 2, काट दीजे, तो यह कितना हो जाएगा, न तो कैसा होगा, दोगुना हो जाएगा, कैसा होगा, तो दोगुना हो जाएगा, देख लिजे, जिन लोगोंने दोगुना लगाया है, उन्ही का सही है, खतरनाक सवालों को भी आसान तरीके से हमने किया है, यह सवाल देखिएगा, कित्र में दो समतल दरपड AO और OB हैं, पर अब देखेगा यहाँ पर इसकी दिसा क्या होगी यहाँ पर जब यह आपतित होगी तो यहाँ जाएगी और यहाँ से फिर वो जिस दिसा में आई थी क्योंकि यह दोनों लंबवत है उसी दिशा में वापस चली जाएगी ठीक है पूछा उसी दिशा में एक्स वाई के समनांतर होगी विप्रीत दिशा में इसकी दिशा इधर है और इसकी दिशा इधर है विप्रीत दिशा में होगी लेकिन एक्स वाई के क्या होगी समनांतर होगी कितना खतरनाक सवाल भी आप लोगों ने कर लिया सर जी 24 नंबर का सवाल देखिए क्या हो गया ओहो हो अरे सौरी 24 में तामबा होगा देखिए यहां पर हमने लिखा भी है यह तामबा है एक मिश्टेक हमसे हुआ है तामबा समसे ज़्यादा चालक इसमे है मैं यहां पर लिखा भी हूँ चांदी फिर तामबा फिर एलुमिनियम यह मानवी भूल है छमा चाहेंगी इसके लिए आंसर मैंने एक्स्प्लेन करने में गलटिक किया हुआ है एक्स्प्लेन करने के बाद यदि किसी कड का रैखिक समवेक दोबूना कर दिया जाए तो गती जुर्जा क्या होगी अब गती जुर्जा का रैखिक समवेक के साथ एक फार्मूला है पी स्क्वाइर अपन टुयम अगर यह फार्मूला आपको ध्यान पे है तो बताइए गती जूर्जा कितनी गुणा होगी ठीक है तो क्या होगा तो जाहिर सी बात है 2P का 2P upon 2M और यहां पर स्क्वायर कर दिजेगा तो 4P square upon 2M और यह जो नही गती जूर्जा होगी वो पुरानी गती जूर्जा के 4 गुणा होगी पुरानी गति जुर्जा के कितना गुना होगी, चार गुना होगी, ठीक है, आगे चलते हैं, इस सवाल का जबाब दीजे, हाँ, रुपेश जबाब दीजे इस सवाल का, एक बटा दो कहां से आ तुम्हारा? बहुत सारे लोग इसको लाइक अभी नहीं किये हैं, उनसे एक ही आग रहा है कि भीजा लाइक तो करिये ही, मैं एकदम, मैं नहीं चाहता कि एकदम धुआधार खुब चिला के पढ़ाओ, मैं ये चाहता हूँ कि पूरा कांसेट बता कर पढ़ाओ, ठीक ना आराम से पढ़ा स्रोता है, स्रोता और स्रोत में रेलगारी चल रही है, स्टेशन पर पहुँच रही है, जाहिर सी बात है, उसकी ध्वनी आवरिती, सवभाविक ध्वनी आवरिती से बढ़ती हूई, आपको पता चलता है, सुनाई देता है, वो डापलर पुरभाओ के कांसेट, ठीक है? च सर पक्पू कह रहें सर जी पक्पू परदेशी क्या नाम है भीया बढ़िया नाम बनाया रिदम बनाया पूरा सेट किया पक्पू परदेशी नाम रखोंगा बदमासी करूंगा तो भी मेरे गाउवाले नहीं जानेंगे कि मैंने बदमासी की है तो मैं बदमासी क्यों करूंगा क्योंकि मैं अपना औरिजिनल नाम नहीं रखा हूँ गल दूसरा नाम रखा हूँ ठीक है यानि हम अपनी पहचान भूला दिये हैं यूट्यूब ने अपनी पहचान इंसानों की भूला दिये बहुत कम लोग हैं जो पहचान के साथ या आते हैं के बार तो लड़का लड़की होता है लड़की लड़का होती है ठीक ना के बार लड़का लड़का होता है तो भी हमको भी स्वास नहीं होता है कि लड़का लड़का है और लड़की लड़की है ठीक है तो यह होता है यह कहते है ना इसी को डिज में तो आ जाता था कि लड़का है ब्रीडर रियेक्टर हुआ है जिसमें क्या होगा आप इसका जवाब ए और बी आप सन्पे पहले सोचिएगा फिर बताइएगा इसमें क्या होगा आंसर ए और बी में सोचकर बताएगे ठीक है इसमें क्या होता है इसमें ये होता है ध्यान दीजेगा इसमें ये होता है कि जो बिखंडनी ये पदार्थ है बिखंडनी पदार्थ को जितना खर्च आप करेंगे उसी से आपको उर्जा की प्राइब जितना खर्च करेंगे उससे अधिक उर्जा की प्राइब ये द्यान पर रखें यह आप से ठीक है राश्टी वायू गुडवत्ता सुचकांग की प्रदोस्कों की संघंता के अधार पर यहाँ यह आप बताएगा एर क्वालिटी इंडेक्स के बारे में आप से पूछा जाए तो आप क्या जबाब देंगे आठ प्रदोस्कों के अधार पर इसको रखा गया है एक दो तीन चर पांच छे साथ आठ आठों के नाम देख लिजेगा एक है पाल्टिकुलेट मैटर 10 एक है पाल्टिकुलेट मैटर हमारे पास प्रदूसक हो गया SO2 हो गया NO2 हो गया LED भी है इस लिस्ट में ठीक है SO2, NO2, CO, O3, NH3 और LED ये आठ प्रदूसक है टोटल आठ प्रदूसक है जिनके आधार पर AIR Quality Index Define होता है AIR Quality Index कितने प्रदूसको के अधार पर डिफाइन होता है 8 प्रदूसको क्या धार पर डिफाइन होता है आधुनिक आवर साड़ी में आवर्त lymph travaillτ और act authority के होते हैं देखिए कि आप प्रियादिक टेबल पढ़े होंगे तो प्रियादिक टेबल में लेंथिनम क के बाद आने वाले तक एक्टेन वाइड कहला है तो लेंधेन वाइड जो है इनकी छठ्वी आवर्त होती है और इनकी साथ्वी आवर्त होती है तो यहां पर छठ्वा और साथ्वा यह होगे छठ्वा और साथ्वा पूछा एक मिस्रड नीले लिटमस को लाल में उसका क्या होता है इसका जवाब आप देंगे मैं छोड़ देता हूं एसीड का pH अगर याद रहे कि साथ से जादा होगा कि कम साथ से कम एक ही जवाब है पूछा है बेंजीन में कितने सिगमा कितने पाई अगर बेंजीन की सलचना हम बना रहे हैं कितने सिगमा कितने पाई तो हर एक सिंगल बांड सिगमा होता है और हर एक डबल में एक सिगमा होता है इसमें भी एक-एक सिगमा है और यह पाई है तो पाई आपका तीन बाद में पाई लिखा है तो पाई तीन सम्में है सिगमा कितना है बारा बारा सिगमा है छे किनारे किनारे और छे बारा सिगमा है आप गिन सकते हैं गिंदें एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, बाहर का, अंदर का, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, शे, बार, नीचे दिये गए, आयू, पी, एसी, नामों में से, जो एक अलग है, उसका चैन कीजिए, किसको चैन करेंगे, कुछ ऐसा ही नाम दिया गया था, CH3OH, मिथे नाल, C2H5, OH, इथे नाल, अब देखेगा, यहाँ पर, इवेन नमबर में दिया, यह गलत, यह कंपाउंड ही गलत है, C4H9 होना चाहिए, ब्यूटे नाल का, ब्यूटे नाल में क्या होना चाहिए था, C4H9, पूछाए, किस परमाडू करमांक 17 वाला एक तत्व, नीचे दिये गए, किस परमाडू करमांक के तत्व के समान बिसेस्ता रखेगा, 17 वाला, तो आप कहेंगे, सर जी, 9 में 8 जोडे हैं, तो 17 हुआ है, और 17 में कितना दो, तो 18 जोड़ोगे तो 35, फिर 18 जोड़ोगे, तो यहां पर आंसरवा का ही हो, 35 हो जाए, भुचपूरी वाले कितने लोग हैं, जिसको भुचपूरी समझ में आता है, मंदारी से बता हैं, नहीं कि भुचपूरी या हिंदी मिक्स करके बोलते हैं, एकदम देसी भासा प पित का स्राव होता है, यह कृत से, अगनासे से, छोटी यार्थ से, यह कृत से होता है, लेकिन स्टोर कहां होता है, यह स्टोर होता है पिता से में, पिता से में, देख ले कितने लोग हैं, बच्छा भीया, रुपेस भी हैं, बहुत बढ़िया, अच्छा आंसरू बताने लगे से बीच-बीच बहुत बढ़ी यह होता है पढ़ने वाले बच्छे सवाल के बीच में हां सब्जी हम औहां चलिए दो सवाल हो रहे पीछे की और उड़ने वाला एक मात्र पछी ऐसा कौन सा पच्छी जो पीछे उड़ता है कुई ऐसा पच्छी जी जैनते है आप वाइक गेर ने अओ पताई सी कौन सा आई सा पक्छी जी तीनों भासा में नहीं भाई जो पीछे के रोड़ता हमिंग बड़, अचा हमिंग बड़ की चोच उसके सरी से लंबी होती है, लास्ट कोश्चन, निमलिखित में से किन अस्थाई उत्रकों में कोशिकाय मृत होती है, किस अस्थाई उत्रकों में कोशिकाय मृत होती है, एसकलेरिन काईमा में हमेशा कोश निमलिखित में से कौन रंध्रों के बंद होने और पत्यों के गिरने में मदद करता है यानि यह प्लांट के हार्मोन से पूछा गया और आपके पास पूछा गया है यह भी प्लांट हार्मोन प्लांट हार्मोन से दो सवाल पूछे गए हैं और याद रखेगा यह दोनों सवाल महत्वपुड हैं बिहार पुलिस 2023 की तयारी जो थी जो फार्म आया था उसी के तयारी हम 2024 में भी कर रहे हैं और एक महत्वपुड एक्जाम था जिसमें बहुत सारे 20,000 से उपर फॉर्म थे और एक सीट लेना था एक्जाम एक बार हुआ पेपर लिख हो गया आप लोगों के वजह से ही आपने पेपर केंसिल कराया अधरवाइज अयोग्य लोग को योग्यता मिल जाती योग्य अयोग्य मैज जुन में आपके ट्रेनिंग शुरू हो जाएगे लगवग ट्रेनिंग के बाद मने यही एक प्रक्रिया अभी जो दिखाई दे रही है तो अगर आपके दिल में आग है कि साल नौकरी दिख रही है नहीं हुई तो क्या हुआ बहुत सारे लोग छोड़कर अपना दू देख और है लाए यही सी रहे है फ़िर दूबारा कल मुलाकात होगी आये बताते है कि प्लास की पीडियो कहा मिलेगी उससे पहले कि पेड बैच में घोड़ना हो तो अफिल कर यह ना काम नंबर से रजिस्टर कर लीजेगा दूसरा है एम डी क्लासेज के टेलिग्राम चैनल से जोड़ना हो तो अभी से एक सर एम डी क्लासेज का टेलिग्राम चैनल से आप जूड़ सकते हैं MD Classes Africa इससे भी आप जूड़ सकते हैं यहां पे भी आपको इस Class का PDF मिल जाएगा बहुत भवत धन्यवाद आज के Class में आने के लिए आप सभी मस्त रहें जिगरजस्त रहें Math की Class पहले हो चुकी है अच्छा मैत की Class कब होगी अच्छा पुलिस के नाम से नहीं हुई है लेकिए होगी जैहन सभी को थैंक्यू अच्छा अच्छा